हलो फ्रेंट्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ चीरा राइस और डाल फ्राइ की रेसिपी चीरा राइस और डाल फ्राइ एक पॉफेट कॉबिनेशन है बनाने में तो बहुत आसान है यह और यह जल्दी से बन भी जाते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं चीरा राइस बनाने के लिए एक कप पास्मती राइस को धूब कर पानी में आधे घंटे के लिए भिगो करके रखते प्रेशर कुकर में दो छोटे चमबच घी डाल कर गर्म कर लें जीरा राइस बनाते समय तेल की जगे अगर आप घी का इस्तमाल करेंगे तो इसकी खुश्पू और टेस्स दोनों ही दो गुना हो जाते हैं इसमें जो खड़े मसाले में डाल रही हूँ वो हैं एक तेजपता, एक बड़ी इलाइची, एक छोटी इलाइची, एक इंच दालचीनी, एक पत्ती जावित्री और दो लॉंग इन सभी खड़े मसालों को डाल कर इसे एक मिनिट के लिए फ्राइ कर लें अब इसमें डालें एक छुटा चम्मच जीरा और दू हरी मिर्च, इसे भी फ्राइ कर लें अब पार्समती चावल को जिस पानी में भिवोया था उसे ट्रेन कर लें और सिर्फ चावल एड़ करें हलकी हाथों से इसे मिक्स कर लें चावल को इस तरह से घी में फ्राइ करने से उसका स्वाथ बहुत ही अच्छा आता है तो इसे करीब एक से दो मिनिट के लिए हम फ्राइ कर लेंगे तो ये दिखिए चावल के दाने अच्छी से घी में कोट हो गए हैं अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी और नमक स्वाद अनुसार इसे एक बार मिक्स कर दें अब ढ़कर लगा करके इसे मध्यमाच पर तीन से चार सीटी आने तक पकाएं कुकर के प्रेशर को हम अपने अब सेटल होने देंगे इसके बाद इसका धकन खुलें वाव इसकी इतनी अच्छी खुश्बो आ रहे हैं ना एक फॉक की सायता से हम इसे फ्लफ कर लेंगे तो जीरा राइस बनकर रेड़ी है यह देखिए एक चावल कितने खिले खिले बने हैं और इसे बनने में बहुत जादा टाइम भी नहीं लगा है और इसकी टेस्ट और खुश्बो तो बहुत ही अच्छी आती है इसे हरी धनिया से गानिश करें यह दाल फ्राइ के साथ बहुत ही अच्छी लगती है तो चेलिए इसके लिए हम फटाफट दाल फ्राइ बना लेते हैं दाल फ्राइ बनाने के लिए एक कप तूर दाल या इसे अरहर की दाल भी कहते हैं इसे मैंने अच्छी से दो-तीन बर पानी से धो लिया है अब इसे मैं कुकर में डाल रही हूँ साथ ही इसमें डालें दो कप पानी आधर चमश हल्दी और एक चमश तेल इसे मिक्स कर लें अब धकन लगाकर इसे तीन से चार सीटी आने तक पकाएं अब इसका धकन खोल कर जो यह कल्ची होती है इसकी जो पीछे वाला भाग होता है इसकी मदद से हम इसे थोड़ सा मैश कर लेंगे यह देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल हमें ऐसी ही चाहिए तो अब हम इसे एक साइट पर रख देंगे कढ़ाई में दो चमच देल गर्म कर लें इसमें डालें आधा छोटा चमच राई जब यह अच्छे से तड़कने लगे तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चमच जीरा एक चुटकी हींग कड़ी पत्ता यह ऑप्शनल है अगर हैं तो डालिए अगर नहीं हैं तो भी चलेगा और दो सुखी हर इमेज अब इन सबको हम इगनेट के लिए फ्राई कर लेंगे अब इसमें डाले तो प्यास चॉप किये वे प्यास को थोड़ा लाइट बोल्डन होने तक पकाना है अब इसमें डाले एक चुटा चमच अद्रकलसन का पेस्ट और मिक्स कर लें इसे हम दो-तिन मिनिट कुप करेंगे अब इसमें डाले एक चुटा चमच धनिया पाउडर एक चुटा चमच लालमेश पाउडर और एक चुटा चमच गरम मसाला पाउडर इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लें मसालो को हम तीन से चार मेट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब मसालों से तेल चूटने लगे तब इसमें डालें तीन टमाटर कटेवे नमक स्वाद अनुसार और एक हरी मिर्च इसे मैंने थुड़ा मोटा मोटा काट कर लिया है अच्छे से इन सभी को मिक्स कर लें अब इसे कवर करके हमें तब तक कुप करना है जब तक की टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते यहां टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं अब इसमें डाले एक कप पानी और जो दाल हमने कुक करके रखी थी इसमें हम वो डाल देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लें फाइनली इसमें डाले कसूरी मेथी और हरी धनिया इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लें अब हम इसमें एक उबाला नेक तक पकाएंगे डाल में उबाला आ गया है गैस की फ्लेम को बंद कर दें डाल फ्राइ रेडी है तो इस वीकंड चीरा राइस और डाल फ्राइ एंजॉय करें दोनों का टेस बहुत ही अच्छा आता है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बलकि उससे भी बहुत ही अच्छे वनेंगे तो आप भी ए रेसिपी सब्रूर ट्राइ करें और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तैंक यू